हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। चलिए हम आज की वर्कशीट स्टार्ट करते हैं। हमारे 56 है सामाजिक विज्ञान की मुद्रा एवं साख। तीन तथा पाँच अंक वाले हमारे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक जो है ऑफ इंडिया के कार्यों की व्याख्या करने में। आपका आंसर है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कार्य है सरकार की ओर से मुद्रा जारी करता है, बैंकों व समितियों की कार्य प्रणाली पर नजर रखता है, ब्याज की दरों व ऋण की शर्तों को भी निगरानी रखता है, बैंक कितना नकद शेष अपने पास रखे हुए इसकी भी वो सूचना रखता है। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, अनौपचारिक क्षेत्र के ऋण गतिविधियों कम किए जाने की आवश्यकता है, उसी तर्कों से आप अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। तो आप इसका आंसर देखिए, अनौपचारिक क्षेत्र में ऋणदाताओं की गतिविधि पर देखरेख करने वाली कोई संस्था नहीं होती है। वे ऐच्छिक दरों पर ऋण देते हैं और गलत तरीकों से फिर या और अधिक ब्याज से वसूलते हैं, इसलिए अनौपचारिक क्षेत्रों में ऋण की गतिविधि कम करने की आवश्यकता है। तीसरा क्वेश्चन है आपका, गरीबों के लिए स्वयं सहायता समूह संगठन महत्वपूर्ण क्यों है, अपने विचार दीजिए। गरीबों के लिए स्वयं सहायता समूह संगठन महत्वपूर्ण है। गरीबों को संगठित रूप से कार्य करने के लिए प्रेरित करता है, स्वरोजगार के लिए प्रेरित करता है, शोषण से बचाता है तथा कर्जदारों को ऋणजाल से बचाता है। चौथा क्वेश्चन है, भारत की अधिकांश जनता अभी भी ऋण के लिए अनौपचारिक स्रोतों पर ही क्यों निर्भर है? तो इसका आंसर है आपका, बैंकों से कर्ज लेने के लिए ऋण आधार और विशेष कागजातों की जरूरत पड़ती है। ऋण आधार की अनुपलब्धता ही एक प्रमुख कारण है जिससे गरीब बैंकों से ऋण नहीं ले पाते। और अनौपचारिक ऋणदाता जैसे साहूकार जो बिना ऋण आधार के भी ऋण देने को तैयार हो जाते हैं, इसीलिए जो गरीब लोग हैं वो उन पर निर्भर करते हैं। आपका पांचवा क्वेश्चन है, साख की शर्तों से आप क्या समझते हैं, ये प्रत्येक व्यक्ति के लिए किस प्रकार भिन्न हो सकती है? तो आपका आंसर है, ब्याज दर, समर्थक ऋण आधार, आवश्यक कागजात एवं भुगतान के तरीकों को साख की शर्तें कहा जाता है। ये औपचारिक क्षेत्र तथा अनौपचारिक क्षेत्र में अलग अलग होती है। प्राय औपचारिक में इसमें कम ब्याज लगता है, ऋण आधार की जरूरत पड़ती है और आवश्यक कागज की जरूरत पड़ती है। और अनौपचारिक में कोई ज़्यादा ब्याज लगाया जाता है और ऋण आधार की जरूरत भी नहीं पड़ती इसमें। छठा क्वेश्चन है, मुद्रा के आधुनिक प्रकारों ने हमारे जीवन को किस प्रकार सरल किया है, इसकी व्याख्या करना है। मुद्रा के आधुनिक प्रकारों ने हमारे जीवन को बहुत सरल कर दिया है। अब लोग cheque, credit card, debit card, Paytm, PhonePe का इस्तेमाल करते हैं। इससे नो, इसमें नोटों की आवश्यकता ही नहीं पड़ती, सीधे बैंक खाते से जुड़ा हुआ होता है और ये सुरक्षित भी है। सातवां क्वेश्चन है, सलीम के जीवन में साख ने सकारात्मक भूमिका निभाई है, जैसा कि आपने पाठ्य पुस्तक में पढ़ा है। इसी प्रकार अपने आसपास परिवार या संबंधियों के जीवन में साख से सकारात्मक भूमिका कोई आप दो उदाहरण दीजिए।
तो इसका मैंने उदाहरण लिखा है, देखिए उदाहरण है मेरा। आप अपनी तरफ़ से भी लिख सकते हैं, मैंने कुछ ऐसा लिखा है। मेरे मामा की चावल की मिल में मशीन खराब हो गई थी और खेतों में चावल कटना शुरू हो गया था। चावल की मिल में क्या होता है, जो धान खेतों से आता है उसकी फिर सफ़ाई होती है और फिर वो चावल के रूप में से बाहर निकाला जाता है। तो उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर वो क्या करे। किसी ने उन्हें बताया कि बैंक से लोन लिया जा सकता है। उन्होंने बैंक में गए और उन्होंने बैंक से लोन लिया। बारह परसेंट की वार्षिक दर पे उन्हें लोन मिल गया। फिर वो आसानी से अपने काम में वापस लग गए और काम करने लग गए। दो आपको दो उदाहरण दे तो मेरा पहला उदाहरण था, आप दूसरा उदाहरण देखिए। मेरे पापा एक दुकानदार है, त्योहारों के मौसम में ज़्यादा सामान लाना होता है ताकि वो लोगों की ज़रूरत को जो भी चीज़ें हैं उन्हें का पूरा कर सके। पर पैसा नहीं था इस बारी। उन्होंने बड़े व्यापारी से कहा, जिसके यहाँ से सामान लेने जाते थे, कि तुम मुझे अभी सामान दे दो, मैं एक महीने के अंदर तुम्हारा सारा पैसा जो है दे दूँगा। व्यापारी मान गया क्योंकि वहाँ पे रोज़ वो हर दिन जाके सामान लेते थे और इसलिए व्यापारी मान गया और जो सामान पे क्या, दुकान पे क्या गया, सामान आ गया आसानी से। आठवां है, साख से आप क्या समझते हैं? साख किस प्रकार संपत्ति तथा एवं ऋण जाल दोनों की भूमिका निभा सकता है? उदाहरण सहित आपको व्याख्या करनी है। साख को ऋण भी कहा जाता है, जहाँ हम किसी न किसी रूप में ऋण लेते हैं। ऋण का मतलब होता है एक सहमति से है, जिसमें साहूकार कर्जदार को धन, वस्तुएँ या सेवाएँ उपलब्ध कराता है और बदले में भविष्य में कर्जदार से भुगतान करने का वादा लेता है। उदाहरण के तौर पे देखिए, सलीम उत्पादन के लिए ऋण लेता है और वह आसानी से अपने खर्चों और उत्पादन को समय रहते वो पूरा कर लेता है। इस तरीके से ऋण ने उसके जीवन में क्या किया, सकारात्मकता भूमिका निभाई है। सपना ने क्या किया, साहूकार से कर्ज लिया ताकि वो अपने फ़सल को बढ़ा सके, लेकिन फ़सल खराब होने के कारण वो कर्ज नहीं चुका पाए। फिर उसे अपनी ज़मीन बेचनी पड़ी ताकि वो कर्ज वापस चुका पाए। ऋण ने उसकी कमाई बढ़ाने के बजाय उसकी स्थिति और खराब कर दी और वो कर्ज जाल में फंस गई है। ठीक है, तो कर्ज जाल ऐसा होता है जब हमने कर्ज लिया और जो जिस चीज़ के लिए वो चीज़ें हमारी काम नहीं आई तो वो हम क्या हो गए, कर्ज जाल में फंस गए। नीचे दिए गए अनुच्छेद को आपको पढ़ना और पूछे गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। मेघा ने घर खरीदने के लिए बैंक से पाँच लाख रुपए का कर्ज लिया। इस कर्ज को वार्षिक ब्याज की वार्षिक दर जो है इसकी बारह परसेंट प्रतिशत है और इस कर्ज को दस साल में मासिक किस्तों में लौटाया जाना है। मेघा को बैंक से कर्ज लेने से पहले उसने अपनी नौकरी और वेतन संबंधी कार्ड दिखाए और बैंक नए घर के जो सभी कागज़ थे वो ऋण आधार के रूप में अपने पास रख लेता है, जिसे मेघा द्वारा ब्याज समेत जब वो कर्ज लौटा देगी तब उसे वापस कर दिया जाएगा। तो आपके यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, आपको इसमें आंसर लिखने हैं। ऋण की राशि कितनी है, रुपए में लिखनी है। समर्थक ऋणाधार, अदायगी का स्वरूप और आवश्यक कागजात कौन कौन से दिखाए मेघा ने आपको लिखना है।
इसका आंसर देखिए, ऋण राशि में कितने रुपए थे? वो पाँच लाख रुपए थे। समर्थक ऋणाधार क्या लिया गया? उनके नए घर के कागजात ले लिए बैंक ने। अदायगी का स्वरूप क्या है? बारह परसेंट का वार्षिक दर पर दस साल में मासिक किस्त में देना है। आवश्यक कागजात कौन कौन से थे? नौकरी और वेतन संबंधी रिकॉर्ड थे, जिसको दिखाए मेघा ने, तब वो जाके उसे लोन पास हुआ उसका। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अपने सभी दोस्तों को आ, इसको शेयर कर दीजिए और अपने और खुद अपने सारे दोस्तों के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.